फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Amazon Pay Later के थ्रू कैसे ईएमआई पे शॉपिंग कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हम लोग बिना एक पैसा दिए Amazon Pay Later के थ्रू ईएमआई पे शॉपिंग करते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अमेजोन ऐप में जाके आपको Amazon Pay Later एक्टिवेट करना होता है। ये Amazon Pay Later कैसे एक्टिवेट होता है उसका फुल वीडियो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, ये वीडियो आप जाके देख सकते हैं। उसके बाद आपको मैक्सिमम साठ हजार तक का लिमिट मिल सकता है आपके सिबिल के बेस पे, कोई भी आपको इनकम प्रूफ नहीं मांगा जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे जो लिमिट मिला हुआ है पैंतीस हजार का लिमिट मिला हुआ है, जिसमें मैंने इतना यूज कर दिया तो इतना लिमिट बचा हुआ है। अभी मैं कोई भी प्रोडक्ट एक रुपया दिए बिना, ठीक है, कोई भी डाउन पेमेंट देने की जरूरत नहीं, चौदह हजार तीन सौ उनसठ तक का कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पे परचेज कर सकता हूँ। तो परचेज मैं करके आपको दिखाता हूँ कि कैसे परचेज करना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे क्या करेंगे, सर्च करेंगे, इसको कट करते हैं। यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, जैसे स्मार्ट टीवी मैंने पहले से सर्च कर रखा था। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे एक टीवी है, आपको ये दिख रहा होगा बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे का। अब मुझे ये प्रोडक्ट बाय करना है। यहाँ पे इस तरीके से ओपन हो गया। अब मुझे देखना है कि Amazon Pay Later पे है अवेलेबल या नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अवेलेबल है। इसका ईएमआई प्लान्स देख लेते हैं कि किस तरीके का है। यहाँ पे Amazon Pay Later पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं ये Amazon Pay Later पे अवेलेबल है। ये बारह महीने का अगर ईएमआई मैं सेलेक्ट करता हूँ तो मुझे हर महीने ग्यारह सौ बिरासी रुपये का ईएमआई देना होगा। और आप तीन महीने का ईएमआई सेलेक्ट करें या बारह महीने का, आपको चौबीस परसेंट ही आपको इंटरेस्ट लगने वाला है। और कितना इंटरेस्ट लग के हो जाएगा टोटल यहाँ पे दिया हुआ है। अब मुझे जैसे ये प्रोडक्ट परचेज करना है तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे नीचे में यहाँ पे सेम जो प्रोसेस होता है अमेजोन से बाय करने का उसी तरीके से सब कुछ यहाँ पे आपको देखिए इस तरीके से आ जाता है। जब आपको पेमेंट का मेथड आता है उसमें आपको Amazon Pay Later दिख जाएगा, ठीक है। तो Amazon Pay Later में मुझे जैसे है कि ईएमआई दिखा रहा है अभी तीन महीने का, तो यहाँ पे बारह महीने का मैं कर दूंगा। उसके बाद चूज ईएमआई प्लान पे क्लिक कर देंगे एंड उसके बाद और कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ऐसे कुछ ऑफर दिखा रहा है, तो मुझे ये सब ऑफर नहीं लेना है, तो नो thanks पे क्लिक कर देंगे तो ये प्रोडक्ट बाय हो जाएगा। या आपका ट्रांजैक्शन वेरिफिकेशन किया जा सकता है, जिसमें जिनका भी Amazon Pay Later होगा उनका पैन कार्ड का फोर डिजिट का नंबर यहाँ पे इस तरीके से फिल करना होगा, फिर बाय हो जाएगा। कभी कभी मोबाइल रिचार्ज पे आपको कोई वेरिफिकेशन नहीं होता है, सिर्फ नॉर्मली आप सिलेक्ट किए और उसे आप रिचार्ज कर सकते हैं। लेकिन जब होता है कि बड़ा अमाउंट होता है तो वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन किया जाता है। बहुत ही ईजी प्रोसेस है। अगर आपका एक बार Amazon Pay Later एक्टिवेट हो गया तो आपको कोई भी प्रोडक्ट जितना का लिमिट मिलेगा उतना का प्रोडक्ट बाय करने में आपको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।